दोस्तों, इंडस्ट्री में बहुत बार कंप्लेन आता है कि motor स्टार्ट नहीं होता है। ये एक कॉमन प्रॉब्लम है दोस्तों। ज़्यादातर इंडस्ट्री में यही प्रॉब्लम आता है कि motor स्टार्ट नहीं हो रहा है, यानी वो पुश बटन को दबा रहे हैं, स्टार्ट पुश बटन दबाने पर भी motor स्टार्ट नहीं हो रहा है, या कंट्रोल रूम से स्टार्ट कर रहे हैं तो भी motor स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो आज का वीडियो में मैं आपको ये समझाने वाला हूं दोस्तों, ये जो motor आप देख रहे हैं दोस्तों, इसका mounting को देखिए। ये motor का mounting बी थ्री mounting है, यानी ये फुट माउंटेड motor है दोस्तों। तो जब भी motor को स्टार्ट करें, motor स्टार्ट नहीं हो रहा है तो उसका एक रीजन होता है दोस्तों, motor डीकपल हो गया होगा। तो सबसे पहले आप लोग क्या करते हैं, आप लोग जाके पीएलसी में चेक करते हैं। पीएलसी में देखते हैं कि motor का रन फीडबैक आ रहा है कि नहीं। पीएलसी में आपने जाके देखा कि motor का रन फीडबैक आ रहा है। जैसा कि ये पीएलसी प्रोग्राम में आप देख रहे हैं, ये जो motor है दोस्तों, motor का रन फीडबैक आ रहा है, जो लिखा गया है ड्रम फिल्टर रनिंग, यानी motor रनिंग कंडीशन में है, ये फीडबैक आ रहा है। इसका मतलब है कि motor में सप्लाई आ रहा है, नहीं तो motor का जो कॉन्टैक्टर है दोस्तों, कॉन्टैक्टर पिकअप हुआ है। तो सबसे पहले आप लोग क्या करते हैं, जाके लोकल में देखते हैं दोस्तों कि हो सकता है motor डीकपल हो गया होगा। जैसा कि ये motor देख रहे हैं दोस्तों, motor अभी चल रहा है। ये देखिए दोस्तों, motor का Coupling गियर बॉक्स के साथ Coupling हुआ है, motor घूम रहा है और साथ साथ गियर बॉक्स भी घूम रहा है, और उसके साथ साथ गियर बॉक्स घूम रहा है, उसका मतलब है कि जो मेन पुली है, यानी ये कन्वेयर motor है दोस्तों, तो कन्वेयर का पुली भी घूम रहा है। तो इसी तरह आप लोग फिजिकली जाके चेक करते हैं। लेकिन और कुछ टाइप का motor रहता है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, ये जो motor है ये flange mounting motor है, यानी पहला वाला जो motor आपने देखा वो फुट mounting वाला था, लेकिन ये जो motor mounting है दोस्तों, इसका flange mounting है। तो ये वाला motor डीकपल हुआ कि नहीं आप कैसे मालूम करेंगे? फिलहाल ये motor अभी चल रहा है, चल रहा है तो आप देख रहे हैं दोनों साइड का इसका शाफ्ट वो भी घूम रहा है, यानी motor कनेक्ट हुआ है गियर बॉक्स के साथ, motor घूम रहा है तो गियर बॉक्स को घुमा रहा है, उसके साथ साथ दोनों साइड का शाफ्ट घूम रहा है। लेकिन कभी कभी ये motor में इसी टाइप का प्रॉब्लम आता है, कंप्लेन आता है कि motor स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो ये भी तो प्रॉब्लम हो सकता है दोस्तों कि motor घूम रहा होगा लेकिन उसका जो Coupling है वो डीकपल हो गया होगा। जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों, गियर बॉक्स और motor के बीच में जो Coupling रहता है वो बाहर दिखाई नहीं दे रहा है, यानी अंदर में एक्चुअली motor घूम रहा है कि नहीं या डीकपल हो गया है ये मालूम नहीं पड़ रहा है। तो ये वाला motor का अगर प्रॉब्लम आ जाए, ज़्यादातर जो flange mounting motor रहता है इसी टाइप का motor में अगर प्रॉब्लम आ जाए तो सबसे पहले तो आपको देखना पड़ेगा, ये देखिए दोस्तों, उसका फैन कवर का अंदर में आपको देखना पड़ेगा, फिजिकली आपको हाथ मार के देखना पड़ेगा कि एक्चुअली ये motor घूम रहा है कि नहीं।
अगर motor घूम रहा है और गियर बॉक्स नहीं घूम रहा है तो उसका एक रीजन हो सकता है कि motor डी Coupling हो गया होगा। तो आपको क्या करना है, motor को सबसे पहले खोलना है दोस्तों, गियर बॉक्स से motor को अलग कर देना है। ये देखिए दोस्तों, motor अलग होने के बाद motor पूरा फ्रीली घूम रहा है। अभी गियर बॉक्स साइड का हम लोग घुमा रहे हैं, ये भी दोस्तों फ्रीली घूम रहा है, फ्रीली तो नहीं, ये भी फ्री है, जामिंग नहीं है दोस्तों। तो फिर motor तो घूम रहा है लेकिन गियर बॉक्स क्यों नहीं घूम रहा है दोस्तों? उसका रीजन हो सकता है कि ये डी कपल हो गया होगा। लेकिन यहाँ पे देखिए दोस्तों, Coupling लगा हुआ है, यानी Coupling उसका सही पोजीशन में है, कुछ भी टूटा फूटा नहीं हुआ है, ना गियर बॉक्स साइड में कुछ टूटा है ना motor साइड में कुछ टूटा है। तो फिर ये motor डी कपल कैसे हुआ दोस्तों? ये देखिए दोस्तों, उसका यहाँ पे जो ये Coupling है दोस्तों, इसको बोला जाता है clause coupling. तो सबसे पहले आपको ये Coupling देखिए दोस्तों क्या डिफेक्ट हुआ है। ये देखिए दोस्तों, उसका जो शाफ्ट है, शाफ्ट थोड़ा सा बाहर निकल आया है, उसकी वजह से क्या हो रहा है, motor और गियर बॉक्स के बीच में ये Coupling तो लगा रहा है लेकिन उसका अंदर में ये फाउल हो रहा है, यानी सही तरीके से अलाइनमेंट नहीं हुआ है। तो अभी हमको क्या करना है, इसको री अलाइनमेंट कर देना है, यानी ये जो Coupling है उसका पोजीशन से थोड़ा अंदर चला गया है दोस्तों, उसको सही पोजीशन पे लाना है। तो कैसे लाएंगे दोस्तों, ये वाला जो Coupling में उसका ऊपर देखिए एक एल एन की स्क्रू लगा है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ये एल एन स्क्रू को आपको टाइट करना है दोस्तों। ये क्यों अंदर की तरफ चला गया, क्योंकि ये लूज हो गया दोस्तों। ये जो एल एन की वाला स्क्रू आप देख रहे हैं, ये स्क्रू को आपको टाइट करना है। आप टाइट कर देंगे तो ये उसका पोजीशन में चला आएगा। अगर ये लूज होगा तो ये क्या होगा, फिसल के अंदर की तरफ चला जाएगा, उसका पोजीशन में नहीं रहेगा। अगर पोजीशन में नहीं रहेगा तो क्या करेगा, ये फाउल होके motor तो घूमता रहेगा लेकिन ये वाला जो Coupling नहीं घूमेगा दोस्तों, ओनली उसका motor का शाफ्ट ही घूमेगा, क्योंकि ये लूज हो गया दोस्तों। इसीलिए आपको इसको टाइट कर देना है, यानी ये Coupling शाफ्ट के साथ प्रॉपरली फिक्स होना चाहिए। और फिर ये वाला Coupling जाके गियर बॉक्स का Coupling के साथ फिक्स होगा दोस्तों। नहीं तो क्या होगा दोस्तों, ओनली motor घूमता रहेगा, ये Coupling बिल्कुल भी नहीं घूमेगा। अभी फिक्स करने के बाद हम लोग दोबारा ये motor को गियर बॉक्स के साथ जोड़ दिए। अभी देखिए दोस्तों, motor चल रहा है और, और उसके साथ साथ गियर बॉक्स भी घूम रहा है और जो लोड है गियर बॉक्स के ऊपर जो लोड है वो भी घूम रहा है। तो आशा करता हूं दोस्तों आज का वीडियो में आपको काफी कुछ सीखने को मिला होगा। तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, हमारा चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें। और अगर आप हमें कुछ पूछना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके भी पूछ सकते हैं, क्योंकि सिर्फ इसी चैनल के ऊपर आपको इलेक्ट्रिकल का हर एक टॉपिक के ऊपर, यानी इंडस्ट्री में आप जितना सारा इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट यूज कर रहे हैं, सारे इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट के बारे में मैं ट्रबल शूटिंग वीडियो भी बनाता हूं और आपको उसका प्रोसेस का जानकारी भी मैं आपको देता हूं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो।